जय हिंद। खेती ज़मीन संबंधी जो बड़ी बड़ी समस्याएँ हैं किसान भाइयों के लिए, जो भी खेती जिनके पास है, उनकी बड़ी बड़ी समस्याओं के बारे में बहुत ही अच्छा समाधान, कानूनी समाधान मैं आपको बताऊंगा। जैसे पहला, खेत पर अवैध कब्जा किसी ने कर लिया है, थोड़ा बहुत अवैध कब्जा कर लिया है, तो मेड़बंदी सीमांकन कैसे कराएं, मेड़बंदी में क्या कागज, कितना टाइम। दूसरा, कब्जाधारी की बेदखली, अगर कोई कब्जा कर रखा है तो उसकी बेदखली कैसे कराएं, यानी कि बेदखली के लिए वाद कैसे करें, धारा 134 की कार्रवाई कैसे होती है उसके बारे में। तीसरा, यदि आपकी फर्द खतौनी में कोई भी किसान भाई है, उसकी फर्द खतौनी में किसी भी प्रकार का गलती है, किसी प्रकार का संशोधन होना है तो वो कैसे ठीक होगा, बत्तीस बटे अड़तीस की कार्रवाई कैसे होगी, पूरा प्रोसेस। और ज़मीन के बंटवारा संबंधी, मान लीजिए आपका भाई रोड पे नहीं दे रहा है, कीमती ज़मीन नहीं दे रहा है, या मान लीजिए आपको हिस्सा नहीं दे रहा, तो आप ज़मीन का बंटवारा कैसे कराएं, धारा 116 117 में। सभी के ऊपर महत्वपूर्ण चर्चा करेंगे। और देखिए, अगर आपको इनमें से कोई भी मान लीजिए टॉपिक देखना है तो वहाँ पे मैंने टाइम दे रखा है, वहीं पे आप वीडियो जाके देख सकते हैं, ठीक है। सबका मैंने टाइम दे रखा है इनके सामने, ठीक है। चलिए सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट पर बात करेंगे। यदि आपका खेत पर, खेत मौके पर कम है, उदाहरण के लिए जैसे मान लीजिए किसान भाइयों आपके पास चार बीघा खेत है और मौके पर आपको लगता है कि हमारा तीन ही बीघा खेत है, या मान लीजिए आपको ये लगता है कि हमारे साढ़े तीन बीघा खेत है, आधा बीघा कम है। अब आपको पता है कि इस व्यक्ति के खेत में निकल रहा है, या आपको नहीं भी पता है, तो कोई दिक्कत नहीं। आपको क्या करना है, आपको जो है धारा 24 में जो यूपीआरसी सेक्शन 24 है, धारा 24 है, उसमें इसका समाधान दिया गया। अब समाधान के लिए कैसे जाएं आप, तो देखिए समाधान के लिए उप जिला अधिकारी के यहाँ आपको केस करना पड़ेगा। केस करने से पहले आपको क्या करना है कि जब आप एडवोकेट के पास जाएं तब आप जो आपका खेत है उसकी खतौनी, ओरिजिनल खतौनी निकलवाएं और उसका नक्शा, केवल उस खेत का नक्शा नहीं, लगभग पचास सौ खेत आसपास में सौ गांठों सहित आप नक्शा निकलवा लें। नक्शा आपका जिला अभिलेखागार से निकलेगा। नक्शा और खतौनी लेके, और आपको ये पता होना चाहिए कि आपके खेत के टच जो है वो सीमाएं किन किन लोगों की हो रही हैं, उनके नाम क्या क्या, वो आप लिख ले जाइए। उसके पास आप वकील के पास जाइए, ये चीज़ें दे दीजिए, वकील आपको सीमा पूछेगा, पूरा दावा तैयार करेगा और सेक्शन 24 में दावा कर देगा। और आपको यदि एक गाटा की आपको नापतोल करवानी है, आपका कम है, नापतोल करवानी है, तो वहाँ पे एक हज़ार रुपया आपको बैंक में जमा करना पड़ेगा और जो भी दो तीन हज़ार रुपये वकील की फ़ीस हो वो फीस आपको देनी पड़ेगी। उसके बाद आपका प्रश्न रहेगा कि भाई समय कितना लगेगा, तो भाई साहब इसमें समय जो है मिनिमम आप मान के चलिए एक वर्ष लग सकता है मिनिमम, ठीक है। लेकिन ये प्रक्रिया ऐसी है, आपका यदि मौके पर खेत कम कम होगा तो आपका खेत पूरा करके दिया जाएगा। लेखपाल कानून को जो है उसकी पैमाइश करेंगे और पैमाइश करने के बाद वो देखेंगे किसके में निकल रहा है, जिसके में निकल रहा है उसके पे मान लीजिए चिन्हित करेंगे और मान लीजिए उसके पे आपको कब्जा दिलाएंगे, ठीक है। अब देखिए उसका प्रोसेस होता है कि मान लीजिए सभी को नोटिस जाएगा, जो भी भैया आसपास के खेत खेत हैं आपके, उन सभी को नोटिस जाएगा, आपत्ति, फिर आपत्ति के बाद मान लीजिए प्रारंभिक सीमा मेड़बंदी होगी, प्रारंभिक के बाद जो है फिर वो स्थायी होगी और आपको कब्जा दिलाया जाएगा। मान लीजिए विपक्षी दबंग है तो आपको एसडीएम कानून को पुलिस लेके जाएंगे तब कब्जा दिलाएंगे, यानी कि आपका खेत जो मौके पर कम है वो नहीं रहेगा, आपको आपका खेत मिलेगा। तो ये तो हो गई धारा 24 की, जब आपके खेत पर कोई आंशिक भाग पर कब्जा किए हुए, पूरा खेत नहीं, किसी आधे पर या किसी मान लीजिए पर कब्जा किए हुए है। दोस्तों अब हम नेक्स्ट समस्या के बारे में बात करेंगे जो सबसे बड़ी समस्या है। यदि आपकी ज़मीन पर कोई पूरी ज़मीन पर कब्जा किए हुए, मान लीजिए आपका गाटा संख्या 100 है, वहाँ पे आपकी 2 बीघा ज़मीन है, पूरी 2 बीघा ज़मीन पर वो कब्जा किए हुए है, ठीक है, और वो आपका हिस्सेदार नहीं है या मान लीजिए हिस्सेदार भी है, तो इसका प्रावधान जो है, इसका समाधान जो है वो उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता धारा 134 में किया गया है। आपकी जो भी मान लीजिए जो व्यक्ति है उसे बेदखल करने के लिए आप वाद जो यूपीआरसी सेक्शन 134 है उसमें ला सकते हैं। अब थोड़ा इसका भी प्रोसेस जान लीजिए। यूपीआरसी 134 जो है ये रेगुलर वाद है और जब आप ये कार्रवाई करने जाएं तहसील में किसी एडवोकेट के पास तो आपके पास खतौनी होनी चाहिए, जो तहसील द्वारा जिसमें लगान खुला हुआ हो खतौनी होनी चाहिए, और जो खतौनी जो है वो प्रमाणित खतौनी होनी चाहिए, क्योंकि जो तहसील से निकलवाएंगे वही प्रमाणित होगी। और जो व्यक्ति कब्जा किए हुए है उसका नाम, पिता का नाम पता होना चाहिए। इसके बाद आप तहसील में आके धारा 134 का वाद जो है वो उप जिलाधिकारी के यहाँ पे करवा सकते हैं और उस व्यक्ति को बेदखल किया जाएगा। बेदखल ही नहीं बल्कि सर्किल रेट के 5% के अनुसार उस पे जो है प्रतिवर्ष के अनुसार जो है उस पर हर्जाना भी आपको लेकर आपको दिलवाया जाएगा। ये तो हो गई धारा 134 की प्रक्रिया, ठीक है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट पर, वो है खतौनी में, नक्शा में किसी भी प्रकार की गलती, किसी भी प्रकार का संशोधन। उदाहरण के लिए जैसे मान लीजिए आपकी खतौनी पर कोई असंकर संक्रमणी से असंक्रमणी भूमि हो जाती है, ठीक है, या मान लीजिए आपकी खतौनी पर आपका नाम गलत हो जाता है, आपके पिता का नाम गलत हो जाता है, या आपका नाम बिल्कुल हटा दिया जाता है, या दूसरे का नाम इनवैलिड तरीके से ला दिया जाता है, तो ऐसी किसी भी समस्या के लिए आप इसका समाधान जो है वो उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता धारा 32 और धारा 38 में किया गया है। तो किसान भाइयों, अब मैं आपको प्रोसेस भी बता दूं कि इसका प्रोसेस क्या है, वो भी आप थोड़ा जान लीजिए। इसका प्रोसेस ये है कि जैसे मान लीजिए आपकी खतौनी में आपका नाम गलत हो गया, अब आपको संशोधन करवाना है, तो डायरेक्ट इस पर संशोधन नहीं होगा, आपको बत्तीस बटा अड़तीस में आपको केस फाइल करना पड़ेगा।
अब केस फाइल कैसे करें, समय क्या है, सब कुछ मैं आपको बता दूं। तो देखिए, केस फाइल करने के लिए आप यदि एडवोकेट के पास जाएं तो वह खतौनी जिसमें आपका नाम गलत किया गया है, ठीक है, वो खतौनी आपको निकलवानी है ओरिजिनल। दूसरा, वह खतौनी जिसमें आपका नाम सही चढ़ा था, जैसे मान लीजिए इससे पहले तो जो खतौनी थी उसमें तो आपका नाम सही होगा, तो वो भी खतौनी आप प्रमाणित प्रति निकलवा लें, जिला अभिलेखागार से या तहसील से निकल जाएगी, ठीक है, जिसमें आपका नाम सही है वो, क्योंकि जिसमें आपका नाम सही वो भी आपको निकलवानी है, क्योंकि वकील एडवोकेट उसमें हवाला ये देंगे कि भाई देखिए पिछली खतौनी पे मेरा नाम सही था, नई खतौनी तैयार हुई उसमें गलत हो गया, तो आपका नाम संशोधन हो जाएगा, क्योंकि आपके पास साक्ष्य भी है कि पिछली खतौनी पे देखिए मेरा नाम सही था, ठीक है। तो आपको पिछली खतौनी जिस पर नाम सही था और प्रेजेंट टाइम की खतौनी जिस पर आपका नाम गलत था, दोनों ही खतौनी आपको लेके जानी है और जो भी एडवोकेट को एडवोकेट की फीस हो वो आपको लेके जानी है। वहाँ पे एडवोकेट बत्तीस अड़तीस उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता सेक्शन बत्तीस और अड़तीस का पूरा दावा तैयार करेंगे। दावा जो है वो उप जिला अधिकारी के न्यायालय में स्वीकार होगा, उप जिला अधिकारी इसका निस्तारण करते हैं। इससे पहले क्या होगा कि जो बत्तीस अड़तीस की आपने दावा तैयार किया है उस पर तहसीलदार के हस्ताक्षर करवाने पड़ेंगे, क्योंकि तहसीलदार जो है आख्या मांगेगी जो लेखपाल हैं उनकी और कानूनगो हैं उनकी। उनकी आख्या इसलिए मानेंगे, वो अपने जो भी रजिस्टर वगैरह होते हैं उनमें देख के ये आख्या देंगे कि हाँ ये बिल्कुल सही बोल रहा है, इसके पिछली खतौनी पर ये नाम सही था, हाँ वास्तव में इसका नाम गलत हो गया। जब रजिस्ट्रार कानून को अपनी आख्या दे देंगे और तहसीलदार इस आख्या को स्वीकार करेंगे और तहसीलदार अपनी रिपोर्ट लगाएंगे उप जिला अधिकारी के लिए कि हाँ महोदय ये ये फलाना फलाना ये है, गाटा संख्या पर इसका नाम गलत हो गया है, जो भी है ये त्रुटि हो गई है, ठीक है, ये आख्या देंगे उप जिला अधिकारी को। फिर उप जिला अधिकारी जो है वहाँ ये फाइल पहुँच जाएगी आपकी। फाइल पहुँचने के बाद उप जिला अधिकारी जो है जो भी संबंधित पक्षकार हैं, क्योंकि भाई ऐसे तो संशोधन किया नहीं जाएगा, जिसका नाम हटाना है उसे नोटिस भेजेंगे या उसमें जो काश्तकार हैं उन्हें नोटिस भेजा जाएगा, उसके बाद आपका नाम संशोधन किया जाएगा। अगर इस पर आपत्ति वगैरह कोई हो गई तो ये आपका मैटर जो है वो लंबा खिंच जाएगा। इसमें भी आप मान के चलिए लगभग एक साल लगेगी, क्योंकि राजस्व विभाग जो है वो सबसे भ्रष्ट है और राजस्व विभाग के कर्मचारी सबसे ज़्यादा रिश्वतखोर और सबसे ज़्यादा हरामी भ्रष्ट हैं। बिल्कुल सही बात है। मैं 98 राजस्व परसेंट, 98% जो राजस्व अधिकारी हैं वो भ्रष्ट, घूस, घूसखोर और महा हरामी हैं, दो परसेंट बचते हैं बस, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करेंगे एक और टॉपिक पर जो किसानों की समस्याएं रहती हैं, वो कि बंटवारा।
ठीक है, अब बंटवारा के आप प्रकरण समझ लीजिए कि कब आपको बंटवारा कराना है। जैसे मान लीजिए आपका भाई कोई दबंग है, वो आपको कब्जा नहीं दे रहा, पहली कंडीशन। आपके भाई ने रोड वाली ज़मीन पर पूरा कब्जा कर रखा है, अब रोड वाली ज़मीन पे देना नहीं चाह रहा, फ्रंट पे आपको कीमती ज़मीन, दूसरी कंडीशन। या मान लीजिए आपका अक्सर विवाद होता रहता है सीमा को लेके या बंटवारे को लेके, या मान लीजिए दोस्तों यदि आपको हिस्से से कम, थोड़ी बहुत कम ज़मीन दी गई है, तो ऐसी कंडीशन में आपको बंटवारा करा लेना चाहिए। क्वेश्चन आपका ये भी हो सकता है कि भाई जो पारिवारिक बंटवारा है वो मान्य होगा कि नहीं होगा। तो देखिए दोस्तों, पारिवारिक आपसी सहमति द्वारा बंटवारा मान्य कभी नहीं होता है, बंटवारा वही मान्य होता है जो कोर्ट द्वारा होता है। तो ऐसी कोई भी कंडीशन है तो आप बंटवारा करवा सकते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि बंटवारा के लिए समय कितना लगेगा, बंटवारा के लिए प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, बंटवारा का जो नॉर्मली टाइम है वो लगभग दो से ढाई साल भी लग सकता है। ठीक है, आप इसमें डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्या लगेंगे वो आप जान लीजिए। बंटवारा करने के लिए आपको मात्र खतौनी निकलवा लेनी है प्रमाणित, वो भी तहसील से आपको खतौनी निकलवानी है जिसमें लगान खुला हो। वो खतौनी निकलवा के आपको चले जाना है एडवोकेट के पास। आपको जो है सबसे पहले एडवोकेट 116 में वाद करेंगे, 116 में केस करेंगे अंश निर्धारित के लिए। ठीक है, आपका जो है अंश निर्धारित हो जाएगा कि फलाने व्यक्ति का इतना, फलाने आपके भाई का इतना, और फलाने जो भी मान लीजिए ज़्यादातर परिवार के लोग होते हैं तो सबका पहले 116 में जो दावा करेंगे वकील, ठीक है, उप जिला अधिकारी उसे सुनेंगे, तो 116 में जब भी दावा करेंगे तो सबको नोटिस जाएगा और विस्तार से केस चलेगा। लगभग एक डेढ़ साल बाद, एक डेढ़ साल बाद केस चलने के बाद आपका जो है सभी लोगों का अंश निर्धारित किया जाएगा कि फलाने व्यक्ति का इक्यासी ईयर, कि फलाने व्यक्ति का मान लीजिए दो सौ तैंतालीस ईयर, फलाने व्यक्ति का पाँच बीघा, फलाने व्यक्ति का दस बीघा। ठीक है, सभी का अंश निर्धारित होगा, डिक्री पास होगी, आदेश जारी होगा कि फलाने व्यक्तियों का अंश इतना निर्धारित हो गया। उसके पास आप उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको एडवोकेट से 117 का दावा करवाना है, क्योंकि 117 में आपका कुरा भी अलग बना बन जाएगा। यानी कि जैसे मान लीजिए आपका भाई रोड साइड नहीं दे रहा तो आपका नियमावली 109 के अनुसार रोड साइड कुरा दिया जाएगा अनुपातिक रूप से। ठीक है, और जिसे हम तरवीम भी कहते हैं, शायद ऐसी प्रकार का कुछ शब्द है, तरवीम डलवाना, यानी कि आपका जो है अलग कुरा बना दिया जाएगा, आपका विवाद बिल्कुल खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो तरवीम भी डलवा सकते हैं आप। तो 116 का बात करना है, फिर 117 का वकील जो है आपका कुरा बनवा के देंगे। इसमें लगभग मान लीजिए आप दो साल लग जाएंगी। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया अट्ठानवे प्रतिशत रेवेन्यू के अधिकारी जो हैं भ्रष्ट, हरामखोर, बेईमान, रिश्वतखोर हैं। अट्ठानवे परसेंट, दो परसेंट बचते हैं। अब बात करेंगे हम नेक्स्ट पॉइंट पर।
कि अगर मान लीजिए आपका आपसी बंटवारा 20 साल पहले हो चुका है, ठीक है, मान लीजिए गाटा संख्या 100 है, आप तीन लोग थे, 20 साल पहले आपका बंटवारा हो गया, ठीक है, और गाटा संख्या 100 जो है रोड के किनारे है, तो 20 साल बाद भी यदि उसमें नाम है और मान लीजिए सरकारी बंटवारा नहीं हुआ है तो आप बंटवारा करवा सकते हैं और रोड साइड आप ले सकते हैं, ठीक है। तो ये गलती मत करिए, रोड साइड आप भी लीजिए, आप अपने बच्चों को दिलवाइए, यानी कि कीमती ज़मीन जो है वो आनुपातिक रूप से मिलेगी। ये स्पष्ट कानून लिखा गया है, यूपीआरसी सेक्शन नियमावली 109 में स्पष्ट दिया गया है। दोस्तों आपका कोई सलाह हो, कोई क्वेश्चन आप पूछना चाह रहे हैं, फ़ोन पर बातचीत करना चाह रहे हैं तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर जो है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है, वहाँ पे फीस पे करके आप हमसे कोई भी सलाह इस मामले में ले सकते हैं। धन्यवाद।